हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर एक नए सोच और विचार के साथ। यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर करें ताकि जितने भी हमारे लेटेस्ट वीडियो हैं वो आपको आसानी से मिल सके। आज हम चर्चा करेंगे tools से संबंधित कुछ objective प्रश्न के बारे में। यह प्रश्न आपके आईटीआई में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में भी पूछे जाते हैं और आपके फिटर ट्रेड में भी पूछे जाते हैं। तो हम चलते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। हमारा पहला जो प्रश्न दिया गया है वह प्रश्न है कि इस गेज का क्या उपयोग है, यानी कि यहाँ पर जो आपको tools दिखाई दे रहा है इस tools का उपयोग क्या है। तो इस tools का उपयोग होता है जॉब की आंतरिक त्रिज्या को ज्ञात करने के लिए। तो यहाँ पर जो मेरा ऑप्शन नंबर ए होगा वो सही होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि इस रेती का क्या नाम है। तो यहाँ पर जो आप रेती देख रहे हैं इस आकृति में, तो इस रेती का नाम है राफ्ट कट रेती। क्या है आपका? राफ्ट कट रेती, यानी कि यहाँ पर जो मेरा ए नंबर ऑप्शन होगा वो सही होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो मेरा जो अगला प्रश्न दिया गया है वह प्रश्न है इस औजार का नाम क्या है। इस औजार का नाम क्या है, इस औजार को आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पर आप कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं। इन ऑप्शनों में जो आपका सही ऑप्शन होगा वह होगा आंतरिक कैलिपर। क्या है? आंतरिक कैलिपर, यानी कि जो आप देख रहे हैं तो चित्र, उस चित्र का नाम क्या है, उस tools का नाम है आपका आंतरिक कैलिपर। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बी नंबर ऑप्शन को सही कर देंगे। अब हम चलेंगे अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि लकड़ी में ट्विस्टिंग दोष का क्या कारण है। तो लकड़ी में जो हमारा ट्विस्टिंग दोष है उसका कारण क्या होता है। तो उसका मुख्य कारण होता है आपका असमान सिकुड़ना, यानी कि असमान सिकुड़ने के कारण जो लकड़ी होता है उसमें क्या जाता है, ट्विस्टिंग का दोष आ जाता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम बी नंबर ऑप्शन को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि मोटाइज छेनी का उपयोग कहाँ होता है। तो जो आपका मोटाइज आपका छेनी है इसका उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं, तो इसका उपयोग हम लोग लकड़ी में आयताकार छेद करने के लिए करते हैं। तो यहाँ पर जो मेरा सही ऑप्शन होगा वो बी नंबर हो जाएगा। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है वह अगला प्रश्न है कि सीट मेटल में तेज मोड़ो, यानी कि सीट मेटल में तेज मोड़ो हेतु किस प्रकार का स्टेक उपयोग किया जाता है। सीट मेटल में तेज मोड़ो हेतु किस प्रकार का स्टेक का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बी नंबर, हैटेच स्टेक का उपयोग हम लोग करते हैं। तो क्या करेंगे, बी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है वह अगला प्रश्न है कि किस प्रकार की ठंडी छेनी का उपयोग किनारों पर पदार्थों को वर्गाकार करने हेतु किया जाता है। तो यहाँ पर जो मेरा सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा डी नंबर, हीरा पॉइंट छेनी, यानी कि हम लोग हीरा पॉइंट छेनी का उपयोग कहाँ करते हैं। तो हीरा हीरा पॉइंट छेनी का उपयोग हम लोग किसी किसी आयताकार, किसी किसी वर्गाकार अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा अगला प्रश्न दिया गया है कि किस प्रकार के कैलिपर का उपयोग पदार्थ के बाहरी सिरों पर बाहरी सिरों पर समानांतर रेखाएं खींचने में होता है। हमारा प्रश्न क्या है? तो किस प्रकार के कैलिपर का कैलिपर का प्रयोग पदार्थ के बाहरी सिरों पर समानांतर रेखा खींचने के खींचने में होता है। तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन दिए गए, इन ऑप्शनों में जो मेरा बी नंबर ऑप्शन होगा जैनी कैलिपर वो सही होगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर बी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है वो अगला प्रश्न है कि इस ड्रिल बीट का नाम क्या है। तो यहाँ पर जो आपका ड्रिल बीट दिया गया है, ड्रिल बीट का नाम क्या है आपको बताना है। तो आप इस ड्रिल बीट को ध्यान से देखिए, यह जो ड्रिल बीट है इस ड्रिल बीट को हम लोग क्या कहते हैं, तो इस ड्रिल बीट को हम लोग कहते हैं टेपर सैंक बीट। क्या कहते हैं? टेपर सैंक बीट कहते हैं। तो हम क्या करेंगे, बी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है वो अगला प्रश्न है कि सीट मेटल में सामान्य उपयोग हेतु किस प्रकार का स्टेक उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे जो मेरा सही ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा एक नंबर, यानी कि वर्गाकार स्टेक का उपयोग हम लोग करते हैं। तब क्या करेंगे, एक नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न है वो क्या है, तो I S O metric fine thread M बारह गुणे एक दशमलव टू फाइव में एक दशमलव टू फाइव नंबर क्या इंगित करता है। तो जहाँ पर आपको लिखा होगा एम बारह गुणे एक दशमलव टू फाइव, तो जो मेरा टू फाइव है वो क्या इंगित करता है, तो मेरा जो वन दशमलव टू फाइव है वह थ्रेड का पिच इंगित करता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर बी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है वो अगला प्रश्न है कि लकड़ी में अनियमित रूप से शाखाओं के उगने के कारण कौन सा दोष उत्पन्न हो जाता है। तो देखिएगा यहाँ पर जो मेरा सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आपका एक नंबर यानी गांठ पड़ जाता है। तो हम इसको एक नंबर टिक आउट कर देंगे। हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न है कि एक टेन आरी के कुंद दांतों को तेज करने के लिए किस रेती का उपयोग करते हैं। तो हम लोग त्रिभुजाकार रेती का उपयोग करते हैं। तो हम क्या करेंगे, सी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है वो अगला प्रश्न क्या है कि एक्स से इंगित रेती के भाग का नाम क्या है। तो यहाँ पर जो आप एक्स देख रहे हैं, एक्स से जिस भाग का इंगित किया गया उस भाग का नाम क्या है आपको बताना है। तो यहाँ पर जो मेरा सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा हील। तो बी नंबर का हम क्या करेंगे, यहाँ पर टिक आउट कर देंगे। इसी एक्स वाले भाग को हम लोग क्या कहते हैं, हील कहते हैं। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया वो प्रश्न क्या है कि इस औजार का क्या नाम है। यहाँ पर जो औजार दिया गया इस औजार का नाम क्या है हमें बताना है। तो यहाँ पर जो औजार दिया गया इसका नाम है जैनी क्लिपर। तो क्या करेंगे हम यहाँ पर एक नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है यह क्या है, तो छेनी में एक्स द्वारा प्रदर्शित कोण का नाम क्या है। यानी कि छेनी में जो एक्स द्वारा जो प्रदर्शित किया गया है उस कोण का नाम क्या है? तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे कई सारे आपके ऑप्शन दिए गए, इन ऑप्शनों में जो आपका सही होगा वो क्या होगा? पॉइंट कोण। इसे हम लोग क्या कहेंगे? पॉइंट कोण कहेंगे, यानी कि जो मेरा जो मेरा ये छेनी है, छेनी में जो एक्स का जो एक्स जो भाग इंगित कर रहा है उस भाग का नाम क्या है? तो आपका पॉइंट कोण नाम होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है वो अगला प्रश्न क्या है कि फार्मल छेनी का क्या उपयोग होता है? तो जो हमारा लोग का फार्मल छेनी होता है इसका उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं? लकड़ी के कामों में उपयोग करते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न है वो अगला प्रश्न दिया गया है किस प्रकार का अर्ध लैप, किस प्रकार का अर्ध लैप जोड़ प्रयोग किया जाता है जब जॉब का एक भाग सिरों के अंत से कुछ दूरी से मिलता हो। फिर से एक बार प्रश्न को देखिएगा, किस प्रकार का अर्धलैप जोड़ प्रयोग किया जाता है जब जॉब का एक भाग सिरों के अंत सिरों के अंत से कुछ दूरी से मिलता है। तो यहाँ पर जो मेरा सही आंसर हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा मध्य लैप जोड़, यानी कि हम लोग जो जोड़ का उपयोग करते हैं, जोड़ का हम लोग क्या करते हैं, मध्य लैप जोड़ करते हैं। तो हम क्या करेंगे, सी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है कि नब्बे मोड़ यानी कि नब्बे डिग्री मोड़ और अंदर से निकलते हुए किनारों के साथ धातु धातु ट्रे बनाने के लिए किस प्रकार के नॉच का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जो मेरा सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका भी नॉच का उपयोग हम लोग यहाँ पर करते हैं। तब क्या करेंगे, आप ए नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न है वो क्या है, तो सीट मेटल कार्य में हेम हेम फोल्डिंग का क्या उद्देश्य है, यानी कि सीट मेटल काम में जो हम लोग का हेम फोल्डिंग होता है उसका उपयोग क्या होता है, उसका क्या काम होता है। तो उसका मेन काम होता है कि सीट को क्षति से बचाना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर डी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है वो अगला प्रश्न क्या है कि लकड़ी में कौन सा दोष इसकी शक्ति को कम करता है, यानी कि लकड़ी में कौन सा जो दोष है उसकी शक्ति को कम करता है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर दिया गया वो क्या नाम है, डी नंबर है। अनियमितता जो है कि क्या करता है, जो अनियमितता है वो शक्ति को कमी कर, शक्ति में क्या कर, शक्ति को कम करता है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, हम यहाँ पर डी नंबर को टिक आउट कर देंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा जो अगला प्रश्न दिया गया है कि इस हथौड़े का क्या नाम है, इस हथौड़े का क्या नाम है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं चित्र में हथौड़ा, तो हथौड़ा का नाम क्या है, तो क्ला हथौड़ा। यहाँ पे क्या करेंगे, क्लॉक हथौड़ा जो है इसे हम लोग कहते हैं। तब क्या करेंगे, ए नंबर को टिक आउट कर देंगे।